जिसका तुम्हें था इंतज़ार वो घड़ी आ गई आ गई। जी हाँ दोस्तों, फाइनली जो है नया वैकेंसी आ गया है और नया वैकेंसी के लिए आप सभी को बधाई। लेकिन लेकिन रुकिए, ये नया वैकेंसी के लिए आप एलिजिबल हैं, लेकिन फॉर्म अभी नहीं भरा जा सकता है। फॉर्म कब से भर सकते हैं? तो फॉर्म 27 सितंबर से भरा जा सकता है। इसलिए आ, अभी तो आप जो है कि सारे डॉक्यूमेंट्स की तैयारी कर लीजिए। जिन जिन डॉक्यूमेंट्स को इसमें अटैच करना होगा उन सारे डॉक्यूमेंट्स को बनवा लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो है कि सावधानीपूर्वक फॉर्म भरने का मज़ा लीजिएगा। अब बता दें कि नई वैकेंसी तो आ गई है और इसके लिए सभी सभी डिप्लोमा पास आउट, सभी बीटेक पास आउट, सभी ग्रेजुएट, सभी अमानत डिग्री लिए हुए सभी को जो है बधाई। बता दें कि नए हो Student या पुराने हो या इस साल Student पास किए हैं, इसमें सभी लोग एलिजिबल होंगे, ठीक है। सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं और सभी लोग का सिलेक्शन होगा। जी हाँ दोस्तों, सभी लोग का सिलेक्शन होने जा रहा है, ठीक है। लेकिन हम इस इस वीडियो में हम वो बात नहीं करने वाले हैं। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आखिर इन फर्जियों का क्या करा जाए। बताइए, इन फर्जियों का क्या करा जाए। विभाग आ, को शर्म भी नहीं है, थोड़ा भी शर्म नहीं है कि ज्वाइनिंग कराने के बाद सब लोग नौकरी दो साल कर लिए हैं, तीन साल का पेमेंट उठा लिए हैं, इसके बाद ठीक है उनको फर्जी करार दिया जा रहा है और बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। ये क्या सही हो रहा है या गलत हो रहा है? आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, हम इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे कि कितने लोग को इस बार फिर से फर्जी पहचान कर बाहर निकाला जा रहा है, ठीक है। इससे किसका नुकसान हुआ है और किसका बेनिफिट है, इस यही बात करने वाले हैं इस वीडियो में। देखिए, बेटिंग कैंडिडेट का कसूरवार कौन है? जी हाँ दोस्तों, अगर ये सारे फर्जीवाड़ा अगर पहले ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके निकाल दिया जाता, फर्जीवाड़ा को जो है कि ख़त्म करने का कोई ठोस उपाय या कदम उठाया जाता, तो इन बेटिंग परिवार जो अभी आ, बेटिंग परिवार मतलब बेटिंग कैंडिडेट बेटिंग सूची बनाकर जो लिया जाना था, उनके उन सभी बच्चों का, उन सभी डिप्लोमा या बीटेक या जो भी डिग्री लिए हुए हैं, उन सभी का भविष्य बन जाता। लेकिन नहीं ऐसा हुआ और उन सभी के साथ छल कपट किया गया, गेम खेला जाए खे, खेला गया। जी हाँ दोस्तों, बेटिंग के साथ गेम ही खेला गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कितने फर्जी Student को इस बार बाहर का रास्ता दिखाया गया है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, देखिए बिहार सरकार राजस्व भूमि सुधार विभाग और दिनांक जो है कि 20 सितंबर 2022 के डेट में ही जारी किया गया है। और चलिए विशेष आपको बताते चले, विशेष सर्वेक्षण ये आदेश दिया गया है। विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त कार्यक्रम अंतर्गत नवसृजित संविदा पद पर विज्ञापन संख्या जीरो वन ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस और के आलोक में विशेष सर्वेक्षण संविदा पद पर निम्नांकित कर्मियों का नियोजन कॉलम टू में अंकित पत्रांक एवं दिनांक के माध्यम से करते हुए विभिन्न बंदोबस्त कार्यक्रम में कार्यालयों में प्रस्तावित किया गया। ठीक है, अब देखिए इन सभी ये पहले से पदस्थापित है, ठीक है, ये नहीं समझिए फिर से अभी जो है कि इनकी नई नियुक्ति हुई है, नई नियुक्ति नहीं हुई है, ये पुराने ही है, ये है कर्मचारी है। और बता दें कि इन सारे का डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे आ, क्या प्रति विश्वविद्यालय द्वारा क्या सत्यापन प्रतिवेदन प्राप्त हुआ है। देखिए फेक कैंडिडेट, जी हाँ दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है फेक, इनका जो सर्टिफिकेट है यह क्या है तो आप देख पा रहे हैं फेक और काउंटर फिट, ठीक है, देखिए, ठीक है। और ये सब ये लोग जो है किस महाविद्यालय से है, तो स्वामी विवेकानंद सुभारती यूनिवर्सिटी मेरठ, ये सभी इन्हीं, देखिए घोटाला और जो फर्जी वाला होता है वो कहीं ना कहीं जो है कि कोई ख़ास कॉलेज या विश्वविद्यालय के नाम से ही होता है और वहीं वो लोग जो है कि पकड़ा जाते हैं। देखिए इतने बड़ी मात्रा में स्वामी विवेकानंद सुभारती यूनिवर्सिटी मेरठ से ये लोग जो सर्टिफिकेट प्राप्त कर लिए हैं। देखिए सब लोग जो है कि इसी यूनिवर्सिटी से, देखिए सब लोग जो है इसी यूनिवर्सिटी से, देखिए सभी लोग हैं इसी यूनिवर्सिटी से हैं, यानी ये कहा जा सकता है कि इस यूनिवर्सिटी के सभी जो है तमाम फेक हैं, यानी कि ये यूनिवर्सिटी फेक है, ठीक है। लगभग अभी जो है कुल बारह वो छात्रों, बारह छात्रों को बाहर किया गया है, ठीक है। थोड़ा और डिटेल्स में देखते हैं नीचे क्या लिखा हुआ है और आप लोग को बताने का प्रयास करते हैं। देखिए उपरोक्त संविदा कर्मियों के नियोजन के उपरांत इनके द्वारा समर्पित डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग का शैक्षणिक प्रमाण पत्र सत्यापन हेतु संबंधित विश्वविद्यालय संस्थान को भेजा गया। विश्वविद्यालय संस्थान द्वारा प्राप्त सत्यापन प्रतिवेदन में उपरोक्त संविदा कर्मियों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र की पुष्टि नहीं की गई एवं फर्जी बताया गया। प्राप्त सत्यापन सत्यापन प्रतिवेदन के आलोक में नैसर्गिक न्याय के तहत उक्त सभी संविदा कर्मियों से फर्जी डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग प्रमाण पत्र प्रस्तुत कर नियोजन प्राप्त करने के विरुद्ध स्पष्टीकरण की मांग की गई। देखिए ये स्पष्टीकरण भी देखिए मौका दिया जाता है, एक कहा जा सकता है कि जिनका फांसी लगने वाला होता है उनको भी एक बार जो है कि मौका दिया जाता है अपनी अंतिम इच्छा पूरा करने के लिए। वही है कि इनको ही जो है कि सफाई, अपने सफाई के आ, अपने सफाई के लिए, ठीक है ना, कुछ कहने के लिए इनको जो है कि मौका दिया गया। लेकिन उसके बावजूद भी देखिए जो फर्जी है वो तो अंदर से डरा ही हुआ होगा, वो तो अंदर से जो है पूरा हिल गया होगा। जब ये बात पता चला होगा कि यार मैं तो पकड़ा गया, तो ये स्पष्टीकरण देंगे कहाँ से, जब यूनिवर्सिटी का ही कोई अता पता नहीं है या यूनिवर्सिटी है और इस यूनिवर्सिटी में यह कोर्स ही नहीं होता है और उस यूनिवर्सिटी से इतने बड़े महान महान लोग हैं यहाँ पे, ठीक है, तो उसके बावजूद ये लोग स्पष्टीकरण देंगे कहाँ से? देखिए क्या उसके आगे लिखा है, संबंधित कर्मियों द्वारा समर्पित स्पष्टीकरण में फर्जी प्रमाण पत्र नियोजन प्राप्त करने के संदर्भ में कोई विशेष तथ्य साक्ष्य प्रस्तुत नहीं किया गया। ये लोग स्पष्टीकरण दे नहीं पाए, दे ही नहीं पाए। जो विश्वविद्यालय संस्थान द्वारा प्राप्त सत्यापन प्रतिवेदन को खंडित करता हो, अतः विश्वविद्यालय से प्राप्त सत्यापन प्रतिवेदन से स्पष्ट है कि उपरोक्त कर्मी गलत फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर नियोजन करने में सफल हो गए हैं। अतः विश्वविद्यालय संस्थान द्वारा प्रतिवेदन एवं नियोजन हेतु प्रकाशित विज्ञापन में टर्म्स ऑफ असाइनमेंट की कंडिका फोर का सिक्स में निहित प्रावधान के आलोक में उपरोक्त सभी कर्मियों का नियोजन तत्काल प्रभाव से समाप्त किया जाता है। तो कुल जो है बारह, बता दें कि बारह ऐसे कर्मचारी हैं जिनको तत्काल प्रभाव से क्या किया है, बाहर किया जाता है। या नाम पर के बताएं आपको, यह है श्री विक्रांत कुमार जो कि शिवहर के रहने वाले हैं, श्री मुकेश कुमार जो शेखपुरा के रहने वाले हैं, श्री मिथिलेश कुमार जो शेखपुरा के रहने वाले हैं, श्री निशांत कुमार जो सहरसा के हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए श्री राहुल कुमार गुप्ता सहरसा के हैं, श्री पंकज कुमार मिश्रा सहरसा के हैं, श्री मुकुंद पासवान मुंगेर को मुंगेर के हैं, श्री हरि प्रसाद लखीसराय के हैं, सुश्री पूनम कुमारी, इसमें एक लड़कियां भी है, देखिए देखिए जॉब करने के लिए लोग भी। चलिए आगे देखते हैं, श्री विशाल कुमार जो कि बेगूसराय और श्री रोहित कुमार अरवल के हैं और श्री संतू कुमार मधेपुरा के हैं। तो बता दें कुल बारह जो है अभी वर्तमान में जो एस एस ए के कैंडिडेट है, इनको जो है बाहर का रास्ता दिखाया गया है। अब देखिए, अब बात ये आती है कि फर्जी आखिर कब तक आप निकालते रहोगे? फर्जी निकालोगे, लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास जो है कि लोग ज्वाइन हुए, बहुत सारे लोग जो है कि आ, उनको काम पसंद नहीं है तो छोड़ भी दिए, बहुत सारे लोग का कहीं और ज्वाइनिंग हो गया तो वहाँ पे चले गए। लेकिन ये कब तक, अब अगर ऐसे करते रहेंगे तो एक दिन पता चलेगा कि पुराने सारे कर्मचारी खलास है, इन्हें फिर से बाहर ही निकालना पड़ेगा, हैं। लेकिन ये इसके कारण ये ये गलती जो है कि ये नियमावली में पहले से स्पष्ट होना चाहिए था। जो आज प्रतीक्षा सूची बनाया गया है, यह प्रतीक्षा सूची पहले बनाना चाहिए था, ताकि जो इसके पहले अढ़ाई गुना काउंसलिंग करवाकर जो छात्रों को बिलो द पॉइंट में रखा गया था उनकी प्रतिनियुक्ति हो सकती थी, उनका भविष्य बन सकता था। ठीक है, उनका भविष्य तो अधूरा रह गया, अधर में रह गया, बीच समुद्र में भंवर में फंस गया। अब जिम्मेदारी किसकी थी? सरकार की थी, इस विषय पे नहीं सोची, विभाग के अधिकारियों की थी, इस विषय पे नहीं सोचा। इसका कसूरवार कौन है? इसका कसूरवार सिर्फ और सिर्फ जो है विभाग, बिहार के सरकार और जो देखिए मंत्री आएंगे जाएंगे, मंत्री का काम है आना जाना बनना बदलना, लेकिन सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है विभाग के अधिकारियों की। वो तो पढ़े लिखे हैं और वो तो लगातार है विभाग में, वो तो कंटिन्यू है। उनको सोचना चाहिए था कि बाद में किस तरह का जो है कि संभावना पैदा हो सकता है। ये सारी संभावनाएँ बताइए, इसका मतलब विभाग के अधिकारी लोग फर्जी डिग्री लेकर खुद ज्वाइन किए हुए हैं, तभी तो फर्जी को इतना सराहा गया, इतना प्यार दिया गया, दो तीन साल नौकरी करवाया गया, वेतन उठाए, तब जाके उन लोग को निकाला जा रहा है। और जहां अट्ठाईस सौ सत्तर, अट्ठाईस सौ चौरासी जो बच्चे दौड़ रहे थे रोड पे, लाठी खा रहे थे, मंत्रियों के आगे पीछे कर रहे थे, उनका गया भविष्य खत्म। तो इस तरह का नहीं होना चाहिए। और मैं तो सभी से निवेदन करूंगा कि जो जो दो हज़ार उन्नीस के बहालियों में जो प्रतीक्षा सूची बनाए गए थे, जिसमें थे वो लोग बिलो द पॉइंट में, उन सभी से आग्रह कहूँगा कि एक एक अपने गांव के एक एक लोगों को आप जो है या स्वस्थ कराइए कि अगली बार जब भी इलेक्शन होगा वोट नहीं देने जाएंगे। जब आपके भलाई के बारे में नहीं सोचा जा रहा है, आपके भविष्य के बारे में नहीं सोचा जा रहा है, तो फिर आप किसी के भविष्य को बनाने का आप क्यों सोचेंगे किसी के किसी के भविष्य के बारे में? तो वोट नहीं देना है अगली बार से, आप लोग तय कर लीजिए, ठीक है। अगर वोट तभी मुमकिन हो पाता जब प्रतीक्षा सूची जो बना था उसको ज्वाइन करवाई होती। और वही देखिए आज नई बहाली में प्रतीक्षा सूची दे गई दी है। अब जो है कि बेटिंग होगा, बेटिंग मान होगा। ये पहले क्यों नहीं था बेटिंग मान, क्यों नहीं था पहले बेटिंग मान? तो इसका अर्थ यही निकलता है विभाग के जितने अधिकारी हैं सब जो है फर्जी डिग्री लेकर ज्वाइन किए हुए हैं। किन्हीं का जो है लीगल या किन्हीं का जो है कि अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी से सर्टिफिकेट नहीं है। बस यही है। देखिए बार बार फर्जीवाड़ा निकल रहा है और इससे कहीं ना कहीं हतोहताश, देखिए आने वाले भविष्य के लिए भी हतोहताश है फर्जीवाड़ा, बहुत बड़ा यह जो है कि विडंबना है फर्जीवाड़ा। ये सिर्फ पुराने पूर्ववर्ती छात्रों के साथ यह अन्याय नहीं हुआ है, आने वाले छात्रों के साथ भी अन्याय होगा। सुन लो 2018, 19, 20, 21, 22 जो पास हुए हो, सुन लो इस बात को, फर्जीवाड़ा के लिए जाके अभी से लग जाओ, नहीं तो किसी का नौकरी नहीं होने वाला है, किसी का नौकरी नहीं होने वाला है। ये स्ट्रेंजर अननोन सर्टिफिकेट से जाकर डिग्री खरीद लेंगे हंड्रेड परसेंट तुम्हारा, तो तुम चाटते रह जाओगे पिछवाड़ा विभाग के अधिकारी का, तलवा चाटते रह जाओगे, चप्पल घिस जाएगा, बाबू का बाबू बाबू का बाल झड़ जाएगा, बाल पक जाएगा, कुछ नहीं होगा।
और कुछ नहीं बोलना है, बस यही बोलना है। देखिए जो भी चीज़ हुआ है उस चीज़ के बारे में आगाह कर रहे हैं आप लोगों को, सुधर जाइए, संभल जाइए, ठीक है। नहीं तो फिर हम जो बेटिंग परिवार जो प्रतीक्षा सूची किया, ठीक है ना, वही चीज़ आप लोगों को करना होगा और अंत में आप लोग रोड पे रहिएगा, उसका भविष्य रोड है, ठीक है। जो लाठी खाता है उसका भविष्य रोड पर है, ठीक है। आज जो फर्जी डिग्री लेकर आता है, आज के डेट में सुन लीजिए, जो गलत है वही सही है और जो सही है वो गलत है। अगर किसी को दो, अगर किसी को दो थप्पड़ मार दीजिए और ग-, और, और लोगों से प्यार से बात कीजिए तो आप गलत नहीं हैं। वही अगर कोई सही है और आपको अगर गलत, अ, दो थप्पड़ मार दिया तो उसके विरोध में सब खड़ा हो जाएगा। तो आज के डेट में सो जो सही है वो गलत है, जो गलत है वो सही है। इसलिए जितना गलत बन के रहो उतना बढ़िया होगा। चलिए, बहुत लेक्चर दे दिए इस वीडियो में। लेक्चर, आ, क्या बताया कि लेक्चर नहीं है, ये अनुभव है, इसलिए आप लोग भी संभल जाइए। 2018, 19, 20, 21, 22 के छात्र, नहीं तो आपको भी रोड पे धक्के मुक्के डंडा पानी आंसू गैस ये सब का आदत हो जाएगा, खाने का आदत हो जाएगा, पैसा फंडिंग करवाने का आदत हो जाएगा, विभाग के आईएएस अधिकारी जयसिंह के तलवे चाटने पिछवाड़ा चाटने का आदत हो जाएगा। चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर सही लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और कमेंट में ज़रूर बताइए कि क्या मैंने गलत कहा है। गलत कहा है तो आप कहिएगा कि हाँ मैं गलत हूँ।